कहते हैं कि जब वो भस्म लगाता है तो ना जाने कितनों को भस्म कर देता है अब ऐसा ही कुछ आपको देखने को मिलने वाला है आजे देवगन के अपकमिंग मूवी भूला में जिसकी पहली जिलग आखेतकार देखने को मिल ही गए तरसल भूला फिल्म का टीजर रिलीस कर दिया गया है इस माज़य का चेहरा भले ही ठीक से देखने को नहीं मिला लेकिन दमदार एक्शन जरूर दिग्या है एक तरफ जहां थीटर्स माज़य की फिल्म द्रिश्यम 2 जबर्दस कमाई कर रही है और दर्शकों की खुब तारीफ बटोर रही है तो वहीं दूसरी ओर आप भूला का टीजर सुर्ख्या बटोर रहा है बोला की टीजर में वो सब कुछ है जो फिल्म देखनी के लिए दर्शकों की एक्साइटमेंट बढ़ाएगा अजय देवगन का सॉलिड नयलोग और कहानी में दमदार एक्शन फैंस को बहुत पसंद आने वाला है उपर से इस पावरफुल केरेक्टर के साथ जो धासू बैक्राउंड म्यूजिक है वो थेटर्स में अजय के किरदार का भोकाल और दमदार बनाएगा आपको बता दे कि अजय के साथ भूला में तब्बू संजय मिश्र और दीपक दोब्रियाल जैसे दमदार एक्टर्स भी हैं बोला की टीजर की बात करें तो अजय के किरदार के बारे में बहुत कुछ नहीं पता चला टीजर एक बच्ची से शुरू होता है जो नात आश्रम में है आश्रम की वाडन उसे बता रही है कि कल उससे मिलने कोई आने वाला है इसके बाद कहानी में नरेशन से अजय के किरदार का महौल बनना शुरू हो जाता है वो है कौन फ्रेम में जेल में बैठा एक आदमी गीता पड़ता दिखता है और फिर नरेशन बताता है कि उसके जेल से बाहा निकलने का टाइम आ चुका है पीछे से आपको सुनाई पड़ता है कौन है कहां से आया है किसी को पता नहीं और जिसे पता था वो बचा नहीं अजय का चेहरा टीजर में नहीं रिवील किया गया है मगर जेल से निकलते आदमी की चाल देखकर कोई भी बॉलिवूड फैन पहचान लेगा कि ये अजय है एक आदमी की आवाज में आपको सुनाई पड़ता है जब वो माती पर भस्म लगाता है तो नजाने कितनों को भस्म कर देता है जब एक दूसरा आदमी पूछता है कि उसका नाम क्या है तो जवाब मिलता है नाम बताया तू पैरों के नीचे से जमीन निकल जाएगी आपको बता देगी भोला तमिल में बड़ी हिट फिल्म कैर्थी का रिमेक है जो किरदार अब अजय निभा रहे है उसे ओरिजिनल फिल्म में कार्थी ने निभाया था डारेक्टर लोकेश कनगराज की फिल्म कैथी सिनेमा फैंस के बीच एक कल्ट का दरजा रखती है इस फिल्म से लोकी उनिवर्स के शुरुआत हुई थी जिसकी दूसरी फिल्म विक्रम ने साल खूब तहल का मचाया वही भोला में इस कहानी को हिंदी ओडियंस की पसंद के हिसाब से थोड़ा सा चेंज किया गया है और इक कैथी से जादा बड़े बजट और सैटिंग के साथ बनी है भोला में अजय देवगण जबर्दस्ट एक्शन भी करने वाले हैं और मेकर्स ने एक्शन सीन्स को परदे पर धासू बनाने के लिए फिल्म 3D में मनाई है अजय देवगण खुद ही भोला के डारेक्टर भी है और इसलिए टेक्निकली फिल्म के और बहतर होने की उमीद की जा सकती है लेटेस्ट अबडेट्स के लिए देखते रहें वाइरल बॉलिवड आज ही डाउनलोड करें देवभूमी इंसाइडर एप